दोस्तों जल्दी से कर दीजिए वीडियो को लाइक और ये जो लाल वाला बटन है इसको दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में ये बेल आइकन दबा के ऑल पे क्लिक ज़रूर कर दीजिए और यहाँ पे नीचे आके कमेंट बॉक्स में अपने गांव, शहर या राज्य का नाम कमेंट ज़रूर करें।
नमस्कार दोस्तों, फटाफट से जानेंगे देश के सभी राज्यों का अगले आने वाले 24 से 48 घंटों का मौसम का हाल कैसा रहेगा, यानी कि कहां पर बारिश होगी और कहां पर आंधी तूफान आने की मौसम विभाग ने चेतावनी जारी की है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में जानेंगे उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश, बिहार, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, गुजरात, महाराष्ट्र, केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु, असम, आंध्र प्रदेश, गोवा, पश्चिम बंगाल, मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड, छत्तीसगढ़, सिक्किम, मेघालय और उड़ीसा, इन सभी राज्यों का मौसम काल कैसा रहने वाला। अगर आप इन राज्यों में से किसी भी राज्य में रहते हैं तो मैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपने राज्य, जिले, क्षेत्र या गांव का नाम जहां पर आप रहते हैं कमेंट करके सही सही से जरूर बता दीजिएगा, ताकि अगले आने वाले वीडियो में हम आपको आपके क्षेत्र से संबंधित मौसम की सही जानकारी, सटीक जानकारी आपको उपलब्ध करा सकें। और अभी तक आपने हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया तो जरूर से कर देवें और इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लेवें। तो दोस्तों मौसम विभाग ने बताया कि अगले आने वाले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान तमिलनाडु के दक्षिणी हिस्सों में अलग अलग स्थानों पर भारी बारिश के साथ ही हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना है। असम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश और नागालैंड में भी छिटपुट हल्की बारिश हो सकती है, जबकि गिलगित, बाल्टिस्तान, मुजफ्फराबाद, लद्दाख और जम्मू कश्मीर के ऊपरी इलाकों में हल्की बारिश और बर्फबारी भी हो सकती है। वहीं बात करी जाए देश भर का मौसमी सिस्टम क्या कहता है, तो देश भर में कोई मौसम जो है प्रणाली अभी फिलहाल नहीं बन रही है। वहीं भारत के गंगा के मैदानी इलाकों में तेज उत्तर पश्चिमी हवाएं चलती रही है, जबकि तमिलनाडु में मध्यम से तेज हवाएं चली है। वहीं बात कर ली जाए कि पिछले 24 घंटों के दौरान जो है संपूर्ण भारत का मौसम कैसा रहा, यानी कि कहां पर बारिश हुई और कहां पर आंधी तूफान आया, तो मौसम विभाग के अनुसार पिछले 24 घंटों के दौरान दक्षिण तमिलनाडु और अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश हुई। असम, अरुणाचल प्रदेश, केरल के कुछ हिस्सों और अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के दक्षिणी हिस्सों में हल्की से मध्यम बारिश हुई, जबकि सिक्किम और तटीय आंध्र प्रदेश में छिटपुट हल्की बारिश दर्ज की गई है बीते चौबीस घंटों के दौरान। तो दोस्तों यह था संपूर्ण भारत का अगले आने वाले चौबीस से अड़तालीस घंटों का मौसम का पूर्वानुमान। अभी आपके क्षेत्र का मौसम कैसा और आप किस क्षेत्र से हैं वो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर से बता दीजिएगा, ताकि अगले आने वाले वीडियो में हम आपको आपके क्षेत्र से संबंधित मौसम की सही जानकारी, सटीक जानकारी आपको उपलब्ध करा सकें। और अभी तक आपने हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया तो जरूर से कर देवें और इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लेवें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।